की आज हम कुछ माले हैं की स्ट्रींग स्ट्रींग फंक्शन्स देखेंगे उसमें तो पहले में दूदिफरेंट टाइपस आफ श्रींग से बिल्ट इन फंक्शन्स ऐस में पहले आज की ऐसकी बारा में देखेंगे आज करें लेफ्ट रिव राइट रिव ऐसा कुछ बिल्टीप फंशन से उसमें हमें पहले देखते हैं सेलेक्ट एसकी हमें क्यारक्टर दे रहे हैं यह क्याप्टल एक का आस्की वाल्यू वह देता है उसमें तो 65 आता है देखो 65 इस स्टार्टिंग आस्की वाल्यू है इसके यह रहा हो आस्की बिल्टिंग फंक्शन हमें नहीं तो एक स्ट्रिंग दिया तो वह भी आउट्पूट किया आता है पहले पहले स्ट्रिंग का आस्की वाल्यू आता है देखो 65 आया है मतलब सिर्फ फर्स लेटर का आस्की वाल्यू आता है यह रहा आस्की का एक बिल्टिंग फंक्शन है और सेलेक्ट क्यारोफ हमें क्या करेंगे 65 किया तो क्या आता है अभी आस्की वाले देता है इसके लिए मैं डिक्लेर करती हूं पहले डिक्लेर एडरेट स्टार्ट अस इंट सेट अडरेट स्टार्ट इक्वल टू 65 क्योंके आसकी वालेट स्टार्ट इक्वल टू 65 है और उसके बार में लूप के लिए लूप इसको लिए हूं वैल अटिर इस तर लेट अरिक्वल टू 90 बिए प्रेंट बिल्ट कर रहिं हूं सब देंट print एंदेन एंड ओके यह रहा हमारा स्मॉल प्रोग्राम है यह तू जेट का देखो यह तू जेट और एटू जेट प्रिंट करने के लिए यह रहा है और दूशा क्या है हम भी हमें तो यह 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 तू स्मॉल प्रिंट करने के लिए और दूसरा क्या है सेलेक्ट हमें सेलेक्ट पहले थोड़ा स्पेस दे रही हूं में और उसके बाद क्या बोलते हैं स्पेस देके हेलो बोल रही हूं में देखा अभी लेफ्ट रिंब का इस्तिमाल करें सेलेक्ट एल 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 ट्रिंब अब हमें लेफ्ट रिंब मतलब लेफ्ट का पूरा स्पेस देखा लेफ्ट का स्पेस नहीं नहीं तो देखें कैसा और अभी हमें लेफ्ट रिंब नहीं दिया तो क्या हुआ होता है देखते हैं ज़िए पहले तोड़ा ज़िरस अकर उसके बात है वही नहीं तो अभी आम लेफ ट्रिम दिया तो स्पेस सब निकल के हमको आते हैं अब यह सेलेक्ट करके तो देखो यह लेफ्ट रिम का स्पेस निकल के आएगा अभी तो मैं यहां भी राइट में भी स्पेस रख रही हूं अभी इसको राइट रिम किया तो इसलेक्ट किया राइट रिम देखो देखो बैल लेफ्ट में लाइट में जग आया होगा हमको मतलब अभी यह कुछ नहीं है इसलिए हमें नहीं दिख पाएंगे यह रहा राइट रिम का यह आओ दूसरा क्या दूसरा फॉंक्शन है आप पर सेलेक्ट आप पर में कुछ ने लेक्ट देखो एबी सेडी अधेक्ट किया तो आपर का मतलब सब काप्ट लेटर्स आता है देखा अपर किया मतलब आपर का फांक्शन लेहां आप यह सेडर नेक्स्ट फॉंक्षन ने लोईर का सेलेक्ट लोईर का अभी मैं यहां क्याप्टर लेटर्स दे रहे हैं मतलब यह अभी लोईर में कानबट करता है यह रहां लोईर फांशन का यह और दूसरा क्या है रिवर्स फंशन भी है सेलेक्ट सेलेक्ट है कि रिवर्स ओफ एक्स्पेशन देना है अब कि दिसी भी आते हैं यह रहा अभी दूसरे रिवर्स फंक्षन के और क्या है डिटा लेफ्ट फंक्षन है वो क्या है देखते हैं लेफ्ट फंक्शन क्या होता है लेफ्ट से देखो सेलेक्ट अब इसके बार उसमें कमा त्री मतलब लेफ्ट से ट्रीजिस सेलेट करना है मतलब अभी हमको क्या ओट्पुट आता है एबी सी ओट्पुट आता है अब बी सी लेफ्ट से मतलब अ कितना दिया और लेट्ट से सेलेक्ट होता और आप मैं क्या करती हुआ राइट फंक्शन यूस्ट करती है यह रहा राइट फंक्शन का यह होता है। और दूश्रा क्या क्या है कि ओगण क्या है हमें दिस सब्सट्रीं का सेट करना है कैसा देखते क्या है क्या सब्सक्रिंग वह तो छी टेलेखnant सब्सक्रीग दे रहे हैं ने एक सरीक में डें लेते हूं वोसके उते हुएन कहां से कहां सेल्ट कर बोरा नाद यहत्ना को pode सार्टिंग करना और 3 सेलेट करना है देखा अभी मतलब से फर्स्ट इंडेक्स से देखा भी स्री फर्स से शुरू करना 1 2 3 3 देखो 3 सेलेट करना है इसलिए 3 आये नहीं तो हमें यहां 2 दिया तो हमको b c d मतलब इंडेक्स 2 से 2 2 से 3 डिजिस सेलेट करने के लिए आता है यह रहां सब स्ट्रिंग का यूज है नहीं दूसरा क्या है कैरेक्टर इंडेक्स का एक कारेक्टर इंडेक्स क्या करता है हमको देखा इसलेक्ट करना है उसका एक क्यारेक्टर कहा है देब पाता चलता है सेलेक्ट है क्यार इंडेक्स हो हमें कुछ मेल आइडी दे रही हूं और उसके बाद क्या हो दे रही हूं यह हमें एड़ रेट का एड़ी है उसके पाता है उसके बाद क्यारेक्टर हो क्यारेक्टर है उसको देना पड़ता है उसके बाद प्रस से सेलेट करने का यह होता है देखा अभी उसका कारेक्टर का 8 है मतलब 1 देखो 1 2 3 4 5 6 7 8 का प्लेस में अधर 8 आया है मतलब इसको कारेक्टर उसका इंडेक्स करना है हमको पता चला है 8 प्लेस में यह फर्स से कॉंट करके का उनको पताता है निए जोक ड्राइबा है आज के लिए क्या क्या देखा है हमें आज के लिए यह कने माढ़ेड़ी अनल देखा है